हेलो गाइज एलकुम तो कोट फॉर इंटर्वीव वेलकुम तो दे नेक्स वीडियो जाव पोजेक्स सीरीज हो फॉर्ट इस प्रोजेक्ट में हम आप तरक काफी कुछ कर चुक है अगर मैं आपको यहां पर स्टार्टिंग से इसको चला गए दिहा हूँ ठीक है तो बहुत क हमें पास और सब्सक्रारियों सब्सक्राइब कर सकते हैं रहां पर हमय्स सब्सक्राइब कर और में eu platform पर से करते नाम से सब्सक्राइब ऐस talked इसे पर जो काम होते हैं वो सब काम हम यहां पर कर सकते हैं ठीक है कि मैं पाब यहां पर all employees details तो हमने यहां से भरी थी create employee गंडे के पाद हम यहां से सभी employees की details लेख सकते हैं अगर मैं हाप यहां पर load data वी click करते हूँ तो मिल्ट पर सभी employees की details भी आजएगी तो आप यहां से बेख सकते हैं फिर हमने यहां पर रूम किया है था अगर हम लौट करो तो मैं पास यह सभी रूम्स है ठीक है अब क्या पहलते हैं अब यहां पर कस्टुमर बनाते हैं अब पो उसकी लिए पर बनायेंगे ठीक है उसको बनाने के लिए आपको हमारी पर गास बनांसे अब यहां पर पीछे की तरह जैसे हम अब तक पीछे करते हैं हम कराइंगे एक्सेंस जे फ्रेम हमें नहीं किया और फिर यहां पर इसको इंपोर करांगे जे फ्रेम को ठीक है तो इंपोर्ट जावा तो सबसे पहले लेबल्स बना लेते हैं ठीक है लेबल्स बनाते हैं उसके बाद पर देखेंगे सब कुछ तो मैंने यहाँ पर देखें लेबल बनाया अच्छिपन दोट। यहाँ पर बाते हैं में कोई आउडिया नहीं है कहां पर आएगा यह तो इसको एडिकरने के बाद अभी हां पर से बांस करेंगे अब यहां पर इसको कितना देते हैं 200 देते हैं चला के देखते है अभी पहले इसको फ्रेम बना लेते हैं फिर उसको चलाएंगे तो यहां पर मैंने इसको सेट ले और नल-Nल किया और फिर हां पर सेट बाउंस किया मैंने ठीक है यहां से 500 ओपर से 200 हम हर फ्रेम में देही रहे हैं ठीक है 900 जते हैं क्योंकि मैं को हाँ पर राइट हैंड साइड इमेज भी चाहिए तो थोड़ा ज्यादा स्पेस चाहिए होगा ठीक और इसको 500 देते हैं और बाकी बाद में देखेंगे ठीक है बाद में जैसे requirements होगी फिर उसको चेंज कर देंगे तो set visible मैंने यहाँ पर true किया और public main बनाते हैं ठीक है इसको चलाना है अब तो main बनाएंगे यहाँ पर public set ego in main and string args इस class का object बनाएंगे ठीक है तो यहाँ पर customer and object बनाते ही मेरे पास यहाँ पर उसका constructor call होगा constructor के अंदर मेरे पास सभी frame की recording से ठीक है तो यहाँ चलाके देखते है perfect आए बिल्कुल ठीक है बस इसको थोड़ असके color change करने में को तो l1.set font मैंने हाँ पर किया ठीक है इसके phone class करने हाँ पर object बनाए और उसके constructor में पास करेंगे तहोमा दिया है जैसे हम पीछे देते आ रहे हैं तर ठीक है and फिर यहाँ पर देंगे phone.bald ठीक है और इसका size कितना देते ना है है थाइस support देते हैं 20 देते हैं चला के देखता हूं ah 20 नहीं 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 इसको सबसे वहले तो इसको पूरा नहीं आया तो इसको में को यहाँ पर इसकी length को बढ़ाना पड़ेगा तो इसको देते है 300 ह 누가 i do it be a Google जलाते है वहां या फोब अच्छा नहीं लग रद इसको ुद्सको प्लेंग इसको करते हैं हां color class mirror है क्योंकि color जो होता है वो हमारा awt package के अंदर होता है तो जावरो awt.star की हमेने यहाँ पर ठीक है विल्कुल perfect है चला के देखते है यह काफी better काफी better ठीक है फिर मेरे पास यहाँ पर जो next label हो L2 के नाम से है ठीक है अब जो बाकी के labels है वो बनाएंगे है ठीक है मेरे यहाँ पर पहला label है L2 के नाम से इस गोस्टू पहले सारे labels होना आ लेते हैं ठीक है फिर बाकी चीज़े बाद में बनाएंगे पहला जो मेरे लेबल हो ID के नाम से ठीक है जिसमें कस्टूमर से मैं उसकी ID मांग रहा हूं कि आप अपम में अपनी ID दिखाए ठीक है और फिर फिर इसको कितना दें इसको देते हैं 100 ठीक है 100 दिया मैंने हाप इसको 20 यह और फिर एड करेंगे L2 को चला के देखते हैं कि सही आया है या नहीं आया थोड़ा से इसको आगे बढ़ाना पुड़ेगा तो इसको 35 करते हैं रहा 35 करते हैं क्यों बहुत पीछे था भाई इसको स्हेंज प्रेटल आप मनाते हैं तो मेरे पास यहां पर रड़ें एयल 3 आ फिर ठिक ह्या अ को नमबर के नाम से ठीक है क्योंकि यहां पर इस इसलेक्ट होने के बाद वो नमबर अचाहिए तो इसको मैंने चेंज किया है यहां पर यह परफेक्ट ठीक है तो 44 का गप रखते हैं सब के बीच में तो यहां पर आगया और दीक है यहां नम लिखोest इंब मनें और इसको मेंने किया यहां पर1 फिरा पास यहां पर नेक्स्त है थिक है नेक्स्त जो मेरा वो चेंटर के नाम से ठीक है नेक्स लेबल इसमें मेरे पास बिचल मिवत्सें घ्डिटनि ने यहां पर दिया मैंने 200 ठीक है चला के देखते हैं एक बार इस सही आ रहा है या रहा है यह सही है बलकुल ठीक है फिर मीवाल जो next label है वो L6 के नाम से ठीक है और यहां पर L6 आ गया यहां पर BL6 आ गया ठीक है और फिर इसको रखते हैं 240 क्योंकि हम 4040 का gap दे रहे हैं और फिर यहां पे gender के बाद मैं पूछ रहा हूँ country कौन सी है? अरे मैंने उसको change नहीं किया क्या वह तक number है कोई नहीं ठीक है, यहां पे gender आ गया and फृण यहां पे आ गया l7 ठीक है यहां पर भी LC विन आ गया यहां पर भी LC विन आ गया ठीक है number के बाद फिर है country कंट्री नंबर के बाद अपना जेंडर था कंट्री थी और इसके बाद फिर अपना है अलोकेटेड रूम नंबर की जो बंदे को कौन सा रूम नंबर यहां पर आया इसके लिए शायद में को उसका साइज भढ़ाना पड़ेगा नहीं तो यह छुप जाएगा पीछे उसके नंबर चुप रहा है तो इसको बढ़ाने के लिए हां पर 50 किया वेने इसको ठीक है 150 तक रखा या परफेक्ट बिल्कुल ठीक है अब जो मारा next label है वो बनाते है ठीक है तो यहां पर L8 किया मैंने और यहां पर L8 किया और यहां पर मैंने किया L8 ठीक है अब यहां पर मैं पूछए हुआ हुआ कि बंदा चेक इन कर चुका यह नहीं किया तो यहां पर चेक दिन ठीक है और Yes др no ठीक है फिर में पर यहां पर इसके जो यह हैं इनको चेंज करना है तो यहां पर 320 के अन 262 चलागे देखते हैं ठीक है यह नहीं है domu यहा रिल्कुल ठीक है ठीक है इसके color को change करते हैं यहां पर मैंने किया get content pane ठीक है get content pane क्लास है dot set background हो यहां पर color.white ठीक है चलाते है get content pane यहां पर्फेक्ट बिल्कुल ठीक है अब text fields बनाते है तो मेंने पास यहां पर total 4 text fields है ठीक है तो मैं को यहां पर 4 text fields चाहिए T1, T2, T3 & T4 दो बटन चाहिए में को हां पर ठीक है तो B1 और B2 के नामस बने है तो हां पर दो बटन बनाए ठीक है यहां फ्रम को बजाए है ठीक है jullie को बटना शुक्त चाहिए है ठीक है असको बनाते हैं कैसे हम जो blindness उना सकते हैं वह 2 पता रिकों निलिक नाा सकते हैं जैसलिक मैं को बताया बहा था ठीक है या तो हम कॉम्बा से लिकोंस हो जाने हो या फिर हम छजूइस बना सकते हैं अब Combox और Choice में क्या डिफ्रेंस होता है कि Combox जो होता है हमारा Swing Package के अंदर होता है लेकिन जो Choice होता है हमारा वो AWD Package के अंदर होता है तो अगर वो AWD Package के अंदर है तो यहां पर J नहीं आएगा क्योंकि J अगर किसी भी क्लास के आगे J लगावा है तो मतलब उसका यह इंडिकेशन होता है कि वो Swing Package के अंदर है अब जैसे यहां पर J लगावा है मैंने और यह है AWD Package के अंदर यह इसलिए Error क्या दे रहा है बता रहा है कुछ Can not find symbol दे रहा है कोई दिक्कत नहीं जाता तो यह error चला जाएगा ठीक है तो ComboBox और Choice दोनों सेम काम करते हैं बड़ डिफ्रेंस यह है ComboBox Swing Package के अंदर होता है और Choice जो होता है AWD Package के अंदर होता है ठीक है अब यहां पर ID जो हो है मेरे पास मेरे पास यहां पर एक ComboBox है इसके सामने मतलब ठीक है तो यहां पर मैंने लिखा ComboBox ComboBox का object बनाया और यहां पर मैंने लिखा new string ठीक एक new string array बनाया जैसे कि हमने पीछे भी किया था और यहां पर मैं लिख रहा हूं कि बंदा passport दे रहा है वोटर वोटर ID काट दे रहा है ठीक है driving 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 license दे रहा है ठीक है यह फिर बन था अधार काट दे रहा है ADHAR यह पर्फेक्ट बिल्कुल ठीक है और फिर यहां पर मैंने किया c1.set bounds करेंगे इसको ठीक है अगर आपने देखो तो 150 तक तो वोई label था 150 & 35 तो कितना होगे 185 तक तो यह ही है तो इसकी starting जोगी 200 से होगी 200 & फिर अगर आप देखो के तो ID जो है वो 80 पर है तो इसको 80 रखते है और इसको कितना रखते है इसको 150 रखते है add कि हमने हाँ पर capital कैसे हो गया add कि हमने हाँ पर c2 को ठीक है चलाते है पर्फेक्ट है विल्कुल ठीक है score 30 करना है गया 20 में अच्छा नहीं लग रहा 30 करके देखते है 30 में काफी बड़ा होगे 30 में तो 25 करते है हम् ठीक है 25 में ठीक है या तो फिर उसके बाद नमबर में मेरे पाद यहाँ पर text field है तो T1 is equals to new j and text field ठीक है और फिर T1 dot अदे लास्ट में उसको हटाते है फिर T1 dot set bounce की हमने हाँ पर T1 dot set set bounce और यह कहां से start हो रहा है यह 200 से start हो रहा है ठीक है 200 से start हो रहा है और कितनी नीचे है 120 नीचे है और 150 and 25 ठीक है जैसे कि हमने ऊपर दिये थे T1 T1 को add किया है यहां पर चला के देखते है सही आया है क्या या, ठीक आया है परफेक्क्त बिल्कुल ठीक है और फिर में पर यहांपर name के नीचे मेरे पास यहांपर text field ऑपर text field बनाया ठीक है और इसको T2 किया यह और यहांपर इसको करेंगे 160 60 ठीक है, 2 बिल्कुल ठीक है, अब मिर पास है यहां पर रेडियो बटन भीएँ है, तो मैंने को यहां पर 2 बटन बंदन आने पड़ेंगे, ठीक है, मैंने यहां पर लिखा, जे रेडियो, R1 and R2, यह ठीक है जो रेडियो बटन है वो जेंडर के सामने है तो मैंने यहां पर जेंडर की नीची लिखता हूं इसको ठीक है तो र1 is equal to new j रेडियो और यहां पर आ जाएगा mail ठीक है फिर r1. button उपर भी मैंने यहां पर भी बटन आएगा ठीक है मैंने इसे रेडियो लिखके छोड़ दिया था ठीक है फिर इसको भी करेंगे set bounce करकिया इसको ठीक है है इसको set bounce किया यह कहां से start होगा यह भी 200 से start होगा ठीक है लेकिन की रखा इसको और इसको 25 ठीक है लिखा या फुम्हार लिखा आए गँगा तो को 20 करना वड़ेगा चाहिभा चला के देख लेते हैं eyesight 25 निए 25 से ठीक है, कोई दिक्करत नहीं तहीं है 25 में इसको सब्सक्राइब बुद इसको थोड़ अकम किया है, या इतना ठीक है वो फिमेल के लिए फिर वहाँ पर जगा नहीं बचेगा तो टूसिक्टी तक तो यही है तूसिक्टी तो इसको 270 रखतें है ठीक है परफेक्ट आया बिल्कुल बस इसको फिमेल में चेंज करते हैं अब देखते हैं कहां आता है और फिर उसली के हिसाब से इसको चेंज कर देंगे पहले तो इसको बढ़ाना पड़ेगा ठीक है क्योंकि वो कट गया वहां से बुरा तो इसको किया मैंने हाँ पर 80 ठीक है या परफेक्ट बिल्कुल ठीक है बस इसके कलर को चेंज करना है क्योंकि यहां पर वह white color news का कुछ और आ रहा है तो मैंने यहां पर इसको set background किया और यहां पर color.white दिया ठीक है इसको copy करेंगे और यही चीज R2 में भी करेंगे ठीक है चला के देखते हैं पर्फेक्ट बिल्कुल ठीक है country के सामने में कोई यहां पर टेक्स फील चाहिए तो ऊपर से कोई भी एक टेक्स फील कौपी की मैंने ठीक है और पीछे से background noise आ रही है तो और फिर यहां पर मैंने डाला T3 इसको T3 किया इसको T3 किया ठीक है उसके बाद फिर यहां पर बार गया 240 हुआ है पर्फेक्ट बिल्कुल अब अब यहां पर नेग नłemज अम बजे है इसमय आप यक्ट बनाते हैं यहां पर यहां पर जो रूम नम्बरस हो और वह है अपना पासवर्ड और फिर शों डेटाबेस थी कर फेक्ट मेल पास जो डेटाबेस यह वह है कौन सा डेटाबेस है project HMS ठीक है project HMSảoनियन सिस्टेम ठीक है यहां फोर शोड़ी तेबल गया मैंने तो तो सेलेक्ट स्टार फ्रों कि सब्सक्राइब सा थो यहां पर यहां पर एक चॉइस है चॉइस कुछ नहीं होता बस रगण होता है जैसे यहां पर में अपर यहां पासपोर्ट से स्वेस्ट करवाना थे मैं चुला कि इसको ठीक है तो जैसे यहां पर यह मेरे पास एक drop down है यह एक drop down है वैसे ही मैं को यहां पर एक drop down चाहिए allocated room number के सामने जिसमें सभी room numbers आएंगे ठीक है अब allocated room number है मेरे पास hotel में room number है वो static नहीं हो सकते ठीक है जैसे कि मैंने यहां पर किया हुए यहां पर तो यह चीज मैंने static की भी है passport, water ID, driving license, आधरकार क्योंकि यह चीज़े रौज रौज चेंज नहीं होती अब suppose मेरे पास एक room number है जो functional है ठीक है उसमें कोई दिख कर नहीं है लेकिन एक मेरे पास room number है जो under maintenance है ठीक है तो मैं उसको तो नहीं दे सकता कि बंदे को ठीक है तो यहां पर या फिर suppose construction हुई है कोई एक नए रूम हुआ है कोई रूम हमने हटाया है ठीक है रूम हटा के हमने वहां पर लोबी बना दी सपोस्पोस ठीक है होटल में तो यहां पर जो रूम का पूरा system है वो पूरा dynamic है ठीक है और यह dynamic room numbers हम यहां पर handle करने हैं जो हमारा database है तो यहां पर हमारे पास है कितने room numbers available है कितने room numbers नहीं available ठीक है वो सभी है यहां पर हमारे पास ठीक है तो अगर तो यह चीज़ dynamic है तो सीधा इसको database से उठाते है ठीक है मतलब मैं यह point रखना चाहता हूं कि यहां पर हमें इसको static रखने का कोई मतलब नहीं है यहां पर नहीं करने से मेरा मतलब है कि जो हमारे room numbers है उनको हम सीधा उठाते हैं वहां से कहां से सीधा उठाते हैं तो database उठाने के लिए क्या करेंगे यहांपर मैंने इक कौन ग्लास को ऑप्जिक्पना है ठीक है, कौन सी, इस इक उन्यूम कॉन, या बिल्कुल, मैं यहां पर एक क्वेरी चलाने वाल हूँ, ठीक है, स्क्रिंग स्टी आर के नाम के मैंने हाँ इसको ठीक है, जो की होगा, इसको result set में उठाया, ठीक है, क्योंकि जो result set में उठाया और c.s.execute query, perfect बिल्कुल, क्योंकि अभी हाँ पर मेरे पास इक data निकल के आएगा, तो मैंने यहाँ पर इसको execute query किया, ठीक है, execute query करने के बाद हम इसको add कराना है, सबसे पहले result set में error आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर SQL package इंपोर्ट किया, java.sql.star, ठीक है, वैसे कायदे में होना यह चाहिए था, कि इसके लिए भी एक अलग से database होता, table होती है, और वहाँ पर यह सब ही, वहाँ पर stored होते, ठीक है और हम यह सीधा database से निगालते हैं, होना यही चाहिए था, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, इसको हम एक बारी के लिए static रख सकते हैं, मान सकते हैं, लेकिन room static नहीं हो सकते, ठीक है, मैं वहाँ पर यह नहीं लेख सकता, 101, 102, 103, क्योंकि मैं को पता ही नहीं है, तो यहाँ प यहाँ पर object नहीं मना है, ठीक है, तो यहाँ यहाँ पर क्या हो है, कि इस query से जो भी result आएगा, इस query का, वो सारा result set में आ चुग है, मतलब result set में इस time क्या है, result set में यह सब पड़ावा है, ठीक है, जो भी query का result है, वो सारा आ चुग है, उसने पूरी table में को return यहाँ पर कर तो अब यहाँ पर मैं को use करना पड़ेगा next method का, तो मैंने हाँ पर rs.next चलाया, while rx.next, while क्यों चलाया मैंने, जब तक सारा data खतम ना हो जाए, जब तक वो हर एक row पे traverse न कर ले, और जो next method होता है, वो column to column जब करता है, ठीक है, और मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, फिर c1, c2, c2.add function का मैंने हाँ पर use किया, ठीक है, और मैं हाँ पर कर रहा हूँ, rs.getString, getString एक हमार पास method होता है, अगर मैं पास suppose कि particular string निकालनी है, जैसे मैं को यहाँ पर room, room निकालना है, ठीक है, room number निकालना है, तो वो column यहाँ रूम के नाम से, तो मैं यहाँ पर इसके मैं मेरे पास महाँ पर room column है, वहाँ पर मेरे पास, ठीक है, उसके नाम से है, और rs.getString उस room के अंदर जो data पड़ाव है, इसने वो निकालना, ठीक है, तो यह, इतने से काम बन जाना चाहिए, ठीक है, इसको एक second set bound कराता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ, तो मैंने पास किया मैंने हाँ, फिर 200 से चल रहा है, सारा मामला और यह जाएगा, ठीक है, और 150 and 25, या, परफेक्ट बिल्कुल, अरे, इसको एड़ तो किया नहीं, एक second इसको एड़ करते हैं, अरे, एड़ नहीं किया, हाँ भी आएगा, एक second, इसको एन यहाँ पर लिए, ठीक है, या, ठीक है, बिल्कुल, ठीक है, शिफ्ट F6 दबाया मैंने, आप देखना कि सारा यह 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 देखो, यह सारा डेटा जो है, जितने भी रूम नमबर से, यह सब भाहां से निकल गया आए है, डेटावेस में से, ठीक है, तो डेटावेस में में मेरे पास 101 से लेके 120 तक थे रूम नमबर से, तो सारे इसने रूम नमबर से उठाए हैं, डेटावेस में से, और इसने सीधा इसको यहां पर लाग के पाटर दिये, ठीक है, तो उपर भी मैं यह भी बोल रहा था, कि यह चीज़ भी डेटावेस से होने चाहिए थी, लेकिन कोई बात निया, हम एक बार करते हैं, हाँ, ठीक है, कोई चेकर नहीं, यहां से अड़ करते हैं, एड रूम यह रा मेरा मेरा पास, ठीक है, यहां से अड़ करते हैं, 121 मेरा next room होगा, एवलेबल होगा, clean होगा, और इसका price कितना होगा, price support रखते हैं, 12,000 ठीक है, सिंगल बेट के लिए, और यहां पर add room की है, new room added, ठीक है, और फिर यहां पर जाएंगे, कहां पर, इसको फिर से चलाएंगे, ठीक है, जो add customer में एक लास थी, इसको फिर से चलाया मैंने, ठीक है, आप देखेंगे, 121 यहां पर आ चुका होगा, यह देखो, सबसे नीचे 121 आ चुका है, ठीक है, यह database में यह व ठीक है, और एक चीज़ और थी, एक चीज़ और थी, यह मैं देख रहा था, यहां पर status में और available में, available में available आ रहा था, लेकिन वो status में भी available दिखा रहा था, लास वीडियो मैंने आपको बोला था, कि इस चीज़ को मैं figure out करूंगा, क्या हो रहा है, तो यहां, problem में को मिल ठीक है, add rooms में मैंने किया है, यहां पर, यह जो status है, इसमें मैंने c1.get selected item किया है, और यहां पर भी c1.get selected item है, तो दोनों में मैं एक ही drop down से value उठा रहा हूं, तो यह c1.get selected item में c1 में जो value है वह इस तम ए available है, तो मैं यही available value इस वाले इसमें इतलवा रहा हूं, तो मेरे प अब अगर आप देखोगे, तो यहां पर यह जो value मैंने अभी भी ढाली है, इसमें भी यह दोनों इसने available available उठाए है, जब कि वहां पर वो चीज मैंने डाली थी, वो clean डाली थी, ठीक है, अब अगर मैं आपको यहां पर चला कर दिखाओं, ठीक है, तो 122 मैंने हापर डाल आपको यहां पर, देखोगे, यहां पर अब clean डाल आगा क्या, ठीक है, तो एक छोट इसी typo थी, ठीक है, तो यहां तक तो बिल्कुल ठीक है, अब add customer पर वापस आते हैं, ठीक है, तो यहां तक बिल्कुल ठीक है, कोई दिखकत नीए, और फिर अब जो इसके बाद है, इस इसके बाद मेरे पास यहां पर दो text fields है, ठीक है, तो मैंने यहां पर इसको उठाया, ठीक है, T3 को उठाया, मेरे पास यहां पर चेक्टिन के बाद एक text field है, ठीक है, और फिर यहां पर इसको किया, 320, और इसको किया, 360, और T3 को किया, मैंने यहां पर T4, T4, and T4, और इसको यहां पर लिपकोर ठीक है तीफाइव के नाम से मिरे पास कोई ठीक नाम पर टेक्स फियल निया रिपोजिटरी बोल रहो है गिटब भूम रहा है दिमाग में यह ठीक है आज चुका है कोई दिक्कत नहीं है इसके लिए को चेंज करते है वजीव लग रहा है, c1.setBackground और यहां पर रहा है, color.white, हाँ, ठीक है, perfect है बिल्कुल, ठीक है, या, अब यहां पर बटन आते हैं, तो b1 is equal to new j button, ठीक है, और यह बटन होगा, add के नाम से, ठीक है, ठीक है, add customer के नाम से रखने हैं, और यहां पर लिखेंगे, setBackground, और यहां पर लिखा, मैंने color.black, और एक सेकिन, उसको close के ना रह रह गया, या, and b1.setBackground and color.one, ठीक है, फिर इसको set bounds किया, मैंने यहां पर, set bounds किया, अभी ये 200, and label 35 से start हो रहा है, इसको 40 तक रखते हैं, ठीक है, 40 तक रखते हैं, वो 100 है, आ, नहीं, 35 से start करते हैं, I have no clue, यहां पर आएगा, ठीक है, इसको करते हैं, 400, यह 150 है, ठीक है, इसको करते हैं, 120 and 25, 25, yeah, add करते हैं, B1 को, यह बहुत बूरा काम होता है, भाई, इसको set bound करना, ठीक है, B2 लगाते हैं, B2, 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 अभी 120 and 155 तक तो यह आएगा, तो इसको 170 से start करते हैं, 170 and 120 कितना होता है, 290, 290, 290 हा, ठीक है, 290 and वो उपर कितना है, 350, उसको 350 तक जाना चाहिए, तब ऐसे दो, 80 and 90 से चुब रहते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं देख लेंगे, कैसे वी होगा, ठीक है, इसको back किया, चलाते हैं, बटन में problem आएगी, लगरा है मैंको, हाँ, buttons में problem है, ठीक है, बटन को आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा नीचे करना है बैल तो बटन को ठीक है, तो नीचे होंगे, यहां से 400 से, और 10 किया ठीक है बटन थोड़ आगे बढ़ाते हैं इसको 50 से शुरू किया 15 आगे बढ़ाया है मैंने ठीक है तो इसको 200 से शुरू करते हैं तो ठीक है वैसे ठीक है बिलकुल अलाइमेंट के ताब से बिलकुल ठीक है उसमें कोई दिक्कत निया ठीक है और यहाँ पर action लिसन लगाते हैं तो यहाँ पर किया करेंगेंड आ आई मेंड आड लिमेंग शेक्षिन इस ना हुआ है किकर और इसमेंस पेस दिया पर्फिक्ट और यह प्र जाएंगि इंपोर्ट चावर डॉर्डविडी कि हॉप यह अर्भ फिर वह बें यहां पेखफिये अरभ मरद ही और अबर में पड़न इस न्मिकेमिन स्बाफ सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो बिल्कूल इसी को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले बैल्यूस निकालते हैं सब भी बैल्यूस निकालते हैं अब यह कॉंबवक से एक औबजेक्ट रिटन करता है तो मेरे पास यहां पर इसको में को टाइप करना वड़ेगा स्ट्रिंग में ठीके और यह फंक्शन जो यूज होता है वह यूज होता है गैस्ट्रेक्टर आइटम बीच में लगे उसको नमबर और नेम है तो मैरे पास जो यह है एक नमबर है ठीक है और यह होते है में यह है मिल्कुल परफिक्ट है और फिर एक सेंद्थ या तेन उसके बाद अरे यह क्यों खुल गया फिर मैं पाद यहां पर जेंडर है जेंडर के लिए मैं को एक स्ट्रिंग ले लेनी पड़ेगी ठीक है एक स्ट्रिंग लीगी जिसमें मैंने जेंडर इकल्स टू नल किया इसको ठीक है और फिर मैंने रेखा कि इफ ऑर वन डॉट एस लेक्टेड, कि अगर बंदे ने आरवन Всеलेक्ट किया है, तो मैंने string में ॡाला, gender में ॡाला, मैंने यहां पर male, यह बंदा male है ठीकَ है क्योंकि bees Campaign Valentine जो में पास बेडियो बटन है, वो उसका है आण किसका का मेल का ठीक है अगर बंदी ने रखा फीमेल फिल्कुल परफेक्ट है ठीक है फिर मेरे पास यहाँ पर अगर आप देखोगे तो next जो है वह एक text field है ठीक है country के नाम से तो string country लिखा मैंने यहाँ पर यहाँ फिर मेरे पास यहाँ पर T3 के अंदर हो ठीक है तो T3.get text किया है यहाँ यह सेकंड यह अरे यह तो इसको रखते हैं room is equals to और फिर c2.get selected item परफेक्ट बिल्कुल ठीक है फिर उसके बाद मेरे पास यहाँ पर क्या चीज़ है चेक्डिन और deposit के नाम से मेरे पास यहाँ पर दो वो है ठीक है यहाँ चेक्डिन और deposit तो मेरे पास यहाँ पर सबस्वेल स्टेटस है ठीक है स्टेटस में मेरे पास यहाँ पर T4 text field है ना पर query बनाते है मतलब table बनाते है query बोल रहे हो तो यहाँ पर यहाँ पर मैंने क्या create table करेट table customer के नाम से पोस्पोस बनाएंगे वाली ठीक है फिर मेरे पास यहाँ पर सबस्षब ले ID है जिसको मैंने वैरकल लिया वैरकल बेंगे 10 तक 10 20 ठीक है फिर मेरे पास पर डींगे को में डींग मेरे पास यहां पे जय 거지 को के उन्हाहइं इसको इध कर आते हैं Yeah जी मैं नहीं क्टिया राग करें कि अब करेंगें धिया 20 यहां पर थी कि यहां पर रूम है जिसके near पढ़ी पने रम्ड़ों है और यहां पर भूल थ्यूंट दिया इसमों ड्यूंद आ है पर जिसमें पर फिर से वार केर कन है है यहां पर दिया 20 ठीक है फिर डिपॉजिट है वैर के 20 अब जो यह जो क्वेरी है इसी क्वेरी को मैं को यहां पर चलाना है ठीक है तो यहां पर मैंने सब्पोर स्प्रिंग मनाई फिर्घ मना यहां यहां ऐसा को मारते है एक यह लगा है जैसा course पीछे करते हैं, फिर यह लगाया, फिर यह लगाया फिर्फेकल बिल्कुल ठीक है, अब मिर पास कितनी वेल्यूज है, एक रिवल्यूज देकल एक दौ तो इसको आड़ बार को कॉपी करेंगे, शॉर्टगाट मारते हैं, दो तीन परफेक्ट बिल्कुल ठीक है, सबसे पहले जो अपने पास फील्ड है वो आईडी के नाम से, फील्ड अपने पास नमबर के नाम से, फील्ड अपने पास नमबर के नाम से, फील्ड अपने पास जेंडर के नाम से, फील्ड अपने पास जो है वो कंट्री के नाम से, फील्ड वो room के नाम से, then status के नाम से, and then deposit के नाम से, last में semicolon, yeah perfect बिल्कुल, ठीक है, फिर अपने बास यहां पे, मैं को trycash लगाना बड़ेगा, ठीक है, और मैंने यहां पे कौन glass copy जिबना है, कौन c equals to, newcon, ठीक है, और मैं को यहां पे c.s. execute, update करना बड़ेगा, इस बार, ठीक है, execute, और update, यह वाली string, ठीक है, और इसमें मैंने यह pass किया, p.a.d.ch, और यहां पे, exception e, ठीक है, exception को catch किया, yeah, सभी है रगए, and फिर मैं को यहां पे, joption paint throw करना है, joption paint dot, show message dialogue, show message dialogue, जिसमें formatting मैंने null की, ठीक है, और मैंने हां पे message दिया, कि, new customer, और edit, ठीक है, इसके बाद फिर मैंने हाप पे किया, set visible false, this dot set visible false, लेकिन उससे पहले, उससे पहले, एक second, यहां पे, new deposit class का मैंने, new deposit नी, new reception, मैंने object man dot set visible true किया, ठीक है, मतलब मैं यहां पे कर के आ रहा हूँ, मैंने सभी values निकाली, ठीक है, यहां से मैंने सभी values निकाली, जो user ने भरी है, इन सभी उसमें, ठीक है, उसके बाद फिर मैंने किया, यहां पे एक string में यह सभी values डाली, ठीक है, उस string को execute करवाया, ठीक है ठीक है, वो स्क्वेरी को execute कराया, ठीक है, वहां से अगर वो value successfully आती है, ठीक है, अगर वो value successfully आयाई है, तो मैंने हाँ पे एक dial owg print करा दिया, ठीक है, जो की वो दे रहा है, new customer added, ठीक है, उसके बाद फिर मैंने deception वाला frame खोल दिया, सिधा, ठीक है, जो मेरा पीछला frame है, और मैंने करते हैं पर इस दोड शेट विजिबल फॉल्स ठीक है एक चीज है कि मैंने यहां पर वो नी ट्रैक किया कि कौन सब बटन गोल हो है तो यहां पर एड और यह सोर्स वो तो मैं बूली गया था कोई बात नहीं ठीक है फिर इसको आगे करते हैं इसको थोड़ी सी अब इसकी इंडेंटेशन से करने पड़ेगी मैंको ठीक है बस एक सेकेंड लगेगा यह बर्कुल ठीक है इसको यहां लेके गए तो बनाया और से हड़े ची इस ब्लाइब तो मनेरा सेप्टेशन सब्सक्त अब और स्वक्राया कुर्ण को राइया बर्कि फॉप सर्कें यह परणाऊ इंडेशन आट1204 आओ अगेशन मेना अग्जिक बनाया अवक्त से ऍक न middle bay यह थाओ भाप्स एसकि पर जाऊँगा वैं थिक है तो कि एंजžैल में तो इसने में यह बनाcen frying के शला के देखते हैं कि अ अरे यार यह यह अम चलाते हैं की मचल थीक एंज ठीक है कि आउर चलाकर देख लेते हैं ठीत के पास्पोर्ट में शुच भी पास्पोर्ट नंबर दाला मैंने हाँ पर ठीक है और name डाला और name डाला suppose शाहरुफ खान ठीक है बंदा मेहल है ठीक है कंट्री इंडिया है ठीक है और कौन से रूम नंबर है वो ऐननने 1 में है ठीक है चक दिन कर चुका है yes our deposit के दिये है उसंने 5000 दिये एड कस्टुमर किया मैंने हाँ पर कोई एक्सेप्शन आई है ठीक है मैंने शायद उसको बीवन नोड एक्शन लिसना नहीं किया या यह मैं हमेशा भोलता हूं ठीक है तो अब अगर कुछ नहीं होता तो मैं को पता लग जाता है कि भाई यही मिस्टेक होई होगी क्योंकि य अगले बार से बटन बनाती है सबसे बहुत यहीं लगाया करूंगा वी टू डॉट एडेक्शन लिसनर लगेस टी एनिया और यहां पर बास किया दिस ठीक है चला के देखते हैं आँ बैक करते हैं पहले या खुल रहा है ठीक है निव कस्टुमर पर अब ही खुलेगा नही यहां पर लिए एड करते हैं फिर बाद में आभाइक हूँ थी के तो यहां पर मैंने किया निव बनाया ठीक है एक सेक्ट एक सेकें इंडेंटेशन यह नियुक्पे आए जो टास में फरीक अच्ट डॉड यहां बनाया जिसको इत्विजिबल परू प्रू किया ठीक है और जो करेंट फ्रेम में एक उसको लोग लोज करना है तो मैं यहां पर लिखा दिस डॉट सेट विजिबल एंड फॉल्स ठीक है या चलाते है नियू कस्टुमर फोर्म जा रहा है जा रहा है शुकर है वापस आ गए चले गए वापस आ गए एंड चले ठीक है अब यहां पर नंबर भाएबर ते हैं 123456 ठीक है कुछ भी भाएबर आ और यह भाएबरा ठीक है और फिर बंदे का नाम है शहरुप खान ठीक है बंदा मेले ठीक है तो अपना यहां पर आ चुका है तो यह आ चुका है ठीक है जो पासपोर्ट ही है और नेम शारुख खान ठीक है तो बंदा यहां पर आ चुका है लेकिन अब एक चीज है कि रूम नंबर 202 में मैं शारुख खान को भेज भेज चुका हूँ ठीक है वो चेक इन बंदा महां पर कर चुका है लेकिन यह अब भी एवलेबल दिखा रहे है तो अब यहां पर इसको चेंज करना है जब भी किसी रूम में कोई बंदा जाए तो यहां पर रूम का जो वाला कोलम है वो अपने अपडेट हो जाए कि इस रूम में बंदा आ चुका है तो यह वाला रूम जो है वो अब यहां पर में को एक और और यहां पर मैं को चलाना पड़ी अपडेट करना पड़ेगा मैं को इसको मैं को आपडेट करना है तो मैंने इसको यहां से कॉप्टी किया और set available ठीक है अब available में में इसको occupied अभी वहाँ पर available आ रहा है ना उसको में को दिखाना है occupied where जहाँपे room number मैच होगा, अब room number जो है मेरा यहाँपे इसमें room के नाम से है, अगर आप यहाँपे देखोगे यहाँपे यहाँपे room के नाम से है, क्योंकि में को यहां पर अब एक unique की देनी पड़े है और unique की जो है मेरी वो room के नाम से ठीक है primary की जिसको बोलते है ठीक है अब यहां पर where room is equals to ठीक है अब यहां पर मैं कोई यह देना पड़ेगा and यहां प्लस प्लस कगाना पड़ेगा है यहां पर यह देना पड़ेगा यह देना पड़ेगा यह यह ठीक है अब जो room number है मेरा किस नाम से हे वो मेरा यहां पर room के नाम से ठीक है आप यहां पर देखेंगे कि cc2. get selected item अब जिस room में बन्दा है मैं धी कहा गा हॉँ कि Jis room में बन्दा है उसका available status है उसको को एवलेबल से हठाके ऑक्कुपाइड गणना है ठीक है अफिर बंदा जब चेक आउट मार जाएगा तो हम यही कोई चलाएंगे लेकिन इस बार एवलेबल की जगा ऑक्कुपाइड की जगा उहां पर उसको एवलेबल देंगे ठीक है तो इस तरह काम कर रहे है और फिर यह चलाएं तो इस बार भथे हैं बंदे को आधार कारण के नाम से आधा कारण में हां पर फिर में को बन्बर भनना है आपने लिखना है आपको एक दो तीन चारपाँचे आट नोव दस गहरा बारा वेलेजिट ईसका अधार नमबर ठीक है नेम भथे हैं सपोस्छ आईशमान आईश्मान खुराना ने पहला चाहू बजाया है प्रियानों पर क्या सेक्सी बजाया है ठीक है आपको आईश्मान खुराना की इंस्टा आईडी खोड़ना ठीक है अभी चार-पांस दिन पहले की विडियो है ठीक है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड करना हूँ 24 तारीक को ठी अब देखना जाके बहुत अच्छा बजाया है अगर आप मनी इसके फैन है तो ठीक है बंदा मेल है कंट्री कौन सी है इंडिया है ठीक है अलोकेटिट रूम नंबर कौन सा रूम नंबर करते हैं सब्सक्राइब चेक्डिन कर चुगा है बंदा यस डेपॉजिट कितने की ह है एन्गें है पर कस्टुमर एडिट ठीक है अब रूम जाकर चेक करते हैं कि वहां पर उसका स्टेटस चेंज होई यह नहीं हो देखो है यह पर स्टेटस चेंज हो चुगा है यह रूम पहले अवलेबल था अपने पीछे रिवाइंड करके देख रहें ना तो यह रूम यह cleaned ठीक है जब checkout बंदा कर जाएगा तब यह वाला जो status है इसको कर देंगे available और यह वाला status है ठीक है इसको कर देंगे dirty ठीक है अभी एक minor सा error है ठीक है मैंने इस वीडियो के starting में explain किया था कि हांपर यह available क्यों आ रहे हांपर दो fields हो पो नीशने थी आदिया तो तो यह वाली फील्ड हो जाएगी डिर्टी तो यह चीज हो चुके लेकिन आप यहां पर एक चीज रहती है कि हमने हाँ पर इमेज तो लगाई नहीं सारा काम कर लिया इमेज भूल गए ठीक है तो यहां फिर पहले इमेज लगाते हैं फिर वीडियो क्लोज करते हैं ठीक है तो इमेज लगाने के लिए इमेज आइकन के लिए इस बार फिफ्त के नाम से होगी या यह यह वाली में जो थोड़ी छोटी करके दिखाता हूं एक सिके निए यह वाली में आधनी है योगा चल भी है ठीक है फिव.jpg परफेक्ट ठीक है इसको मैं को शायद डामेंशन्स की चेंज भी करने पूरेंगे ठीक है वो देखते हैं इसको क्या दे हैं नाइन करते हैं नहीं हूं जे लेबल ठीक है इसमें आईवन पास किया और एल नाइन डॉट सेट बाउन्स किया मैंने यहां पर ठीक है अपर के यहां नाम से पहले से बना वाएगा जिए जिरो नाइन के टैन करते हैं ठीक है और यहां पर क्या मैंने गुटें ठीक है स्ट बाउंस करेंगे इसको ठीक है अब जो अपना जो यह है उचा का 3 20 तक जा रहा है कि 220 इसको स्टार्ट करते हैं 400 से 400 से and 50 से and इसको खुद को देते हैं कितना 300 and 300 I have no clue यह कहां पर आएगा बस चेक कर लेते हैं कहां पर आ रहा है फिर उससाब से उसको बाद में अजस्ट कर देंगे कि ठीक है आया ही नहीं अरे ऐसा किसे हो गया अरे यार यहां पर यह तो लिखाई नहीं मैंने classloader .get system resource वीडियो बहुत लंबी हो गया तो मैं को close करने है वीडियो जल्दी-जल्दी करके ठीक है इसलिए जल्दी-जल्दी में यह चीज़े छुट वही है ठीक एफ चलाते है error है classloader.get system resource array last में लग गया हाँ लगा ही था मैं को कुछ ऐसा ही होगा ठीक है तो इसकी dimensions को मैं को change करना है ठीक है dimension change करने के लिए मैं को यहाँ पर image class को उपड़ेगा ठीक है image i2 is equals to is equals to i1.get image ठीक है i1.get image.get scale instance बिल्कुल यही वाली ठीक है और यहाँ पर में एक उसकी image की width और वह सब देना है तो यह देते है 300 ठीक है और यह देते है 400 और यहाँ पर लिखते है इमेज.default.scale default ऐसी एली अंडर स्कोल डी एफ ए यूट चल रहे चल रहे ठीक है वापस इसको image icon class में convert किया i3 is equals to new image icon ठीक है इसके अंदर फास के मैंने हाँ पर i2 और यहाँ पर पास करेंगे i3 ठीक है चलाते है अरे यह कौन सी में उठाली इसने है फिफ दाट jpg ने उठानी है प्रेविद्ध भाई my bad yeah perfect बिल्कुल इसको थोड़ा से बढ़ाना है ठीक है इसको थोड़ा से 400 करते हैं और थोड़ा से नीचे लेके आना है फिर कटिए बस इसको यह कितना है कि यहां से काम होना चाहिए हो पिल्कुल पर्फेक्ट लग लग रहे हैं जाए है कि फ्रेम हो से गधिना जाए जो फ्रेम अपना hmm perfect बिलकुल ठीक है back ओरहे perfect ओरहे ठीक है तो वीडियो बहुत लंबी होगी वीजिवाली तो इसको क्लोस कर रहा हूं वीडियो को so thank you so much for watching this video ठीक है have a good day झाल